Season one episode seven शुरू होता है और हमें दिखता है कि प्रीवियस एपिसोड में माइक ने पुलिस ऑफिसर की नोटबुक चुराई थी, तो वो वापस करने के लिए सॉल के साथ वो पुलिस स्टेशन में आया हुआ होता है। सॉल उसे बोलता है कि मैं सब बोलूँगा और तुम्हें सिर्फ बैठना है। वो पुलिस ऑफिसर जब वहाँ आता है और उससे वो मांगता है, वो उसे वो उसकी नोटबुक दे देते हैं और वो उनसे बहुत ही चिढ़ा हुआ होता है। उन्हें बोलता है कि मैं तुम्हें दोनों को जेल में डाल सकता हूँ। सॉल फिर उसे समझाता है, लीगली हमें ये नोटबुक जब तुमने हमें कॉल कर कर बताया कि तुम्हें लग रहा है कि माइक के पास तुम्हारी नोटबुक है, तो हम यहाँ ऑफिस आ रहे थे, तो हम यहाँ पुलिस स्टेशन आ रहे थे, तब वहाँ मुझे बाहर पार्किंग में ये नोटबुक पड़ी मिली, तो इसलिए हमने तुम्हें ये दी है। इस स्टेटमेंट से वो लीगल ट्रबल में नहीं आएंगे। फिर माइक का जो ओल्ड पार्टनर होता है वो उस पुलिस ऑफिसर को जाने के लिए बोलता है। माइक भी सॉल को वहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है। माइक का ओल्ड पार्टनर फिर उससे बोलता है कि तुम्हारे डॉटर इन लॉ का मुझे कॉल आया था, अगर उसने भी हमें उतना ज़्यादा कुछ नहीं बताया तो यही ये केस ख़त्म हो जाएगी। फिर वो माइक से पूछता है कि क्या तुम्हें पता है कि वो तो हमें क्या बताने वाली है। माइक बोलता है कि मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि वो तुम्हें क्या बताएगी, वो कुछ भी बता सकती है, मैं वो एक्सेप्ट कर लूँगा, मैं उतना तो उससे ओ करता ही हूँ। हमारा पुलिस स्टेशन है वो बहुत ही ख़राब है, तुमने जो भी किया वो ठीक ही किया, क्योंकि कुछ अर्ली रिटायरमेंट उसमें हो गए। अब ज़रा न्यू लोग आएंगे, न्यू ब्लड आएगा तो वो अच्छा हो सकता है। माइक बोलता है कि तुम्हारा जो न्यू पार्टनर है, ऐसे लोग अब उस पुलिस स्टेशन में चाहिए। माइक का पार्टनर फिर उसे बोलता है कि वो न्यू है, उसे और भी कुछ चीज़ें सीखनी चाहिए, गड़े मुर्दों को नहीं उखाड़ते, यानी कि उसे माइक से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी और माइक को रिस्पेक्ट देनी चाहिए थी, ये वो उसे बोल रहा होता है। फिर पार्किंग लॉट में माइक आता है। सॉल उसे पूछता है कि तुमने उसे क्या क्या बताया और मुझे पूरी डिटेल से समझाओ। माइक बोलता है मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बताने वाला। माइक फिर अपने गाड़ी में बैठकर वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट दिन सॉल जब चक से मिलने आता है तब घर में चक नहीं होता। चक अपने डोर से बाहर आया हुआ होता है और वो सेकंड्स गिन रहा होता है। 120 सेकंड जब वो हो जाते हैं तब वो घर में आ जाता है। तो सॉल पूछता है कि ये क्या चल रहा था। चक फिर उसे बताता है कि मैं एक टॉलरेंस बिल्डअप कर रहा हूँ, मुझे अब थोड़ी देर मुझे काम पे भी फिर से जाना है, इसलिए मैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के लिए एक टॉलरेंस अगर मैंने बिल्डअप कर लिया तो मैं फिर से वर्ल्ड में जाकर जी सकता हूँ। सॉल को ये सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है और फिर बोलता है कि मेरे ऑफिस में ज़रा भीड़ हो रही थी, इसलिए वो कुछ चीज़ें चक के यहाँ छोड़ने वाला होता है। वो एक पाइल होता है जिसमें पेपर वर्क होता है, उसमें जो विल्स होती है उनको सॉर्ट आउट करना होता है, वो सब वो चक के यहाँ छोड़ कर जाता है। फिर हमें दिखता है कि चक वो विल को देख रहा होता है। सॉल खिड़की से देखता है कि चक अब उसमें इंटरेस्टेड है। सॉल की ये चाल होती है चक को फिर से कुछ वर्क देने के लिए।
फिर हमें दिखता है कि सॉल किम को अपने न्यू ऑफिस दिखाने के लिए लाया हुआ होता है। फिर वो उसे पूरा फ्लोर दिखाता है। वो बहुत ही बड़ा ऑफिस होता है और वह बहुत सारे लॉयर काम करने वाले होते हैं। एक नई एजेंसी वो बनाने वाला होता है। उसको केटलमैन से बहुत सारे पैसे मिले थे और इसकी वजह से अब वो ये ऑफिस अफोर्ड कर सका है। फिर किम उसे पूछती है कि तुम इतना बड़ा ऑफिस इतना अच्छा एरिया में कैसे ले रहे हो? सॉल उसे बोलता है कि सीनियर सिटीजन्स के विल्स वगैरह बनाकर मुझे बहुत अच्छे अच्छे पैसे मिल रहे हैं, इसलिए मैं ये सब अफोर्ड कर सकता हूँ। वो उसे अपना ऑफिस दिखाता है। किम बहुत ही इम्प्रेस्ड हो जाती है उसका ऑफिस देखकर, पर वो फिर उसे और एक ऑफिस दिखाता है। वो कॉर्नर ऑफिस होता है। वो बोलती है कि तुम्हें यही लेना चाहिए, तुम्हें उस ऑफिस को चेंज कर लेना चाहिए। वो बोलता है कि ये जो ऑफिस है यह मैंने रिजर्व करके रखा है, ये मेरे पार्टनर के लिए है। फिर वो उसे ऑफर करता है कि अगर वो उसके साथ काम करने आ जाए तो वो उसे पार्टनर बना देगा। वो उसे बोलती है कि HHM में मैंने बहुत पहले से भी काम किया है और मैं उन्हें पैसे भी ओ करती हूँ। उन्होंने ही मुझे लॉ स्कूल में डाला था और मैं एक दो साल में वहाँ पार्टनर भी बन जाऊँगी। मैं इसे वहाँ नहीं छोड़ सकती। ये जो मैंने सब प्रोग्रेस की है, मैंने बहुत सारे मेरे साल वहाँ डेडिकेट किए हैं, तो मैं यहाँ नहीं आ सकती। फिर भी सॉल उसे बोलता है कि ऑफ़र अभी भी तुम्हारे लिए ओपन ही है। नेक्स्ट हमें दिखता है कि किम के पास केटलमन आए हुए होते हैं। किम ने उन्हें बुलाया होता है। वो उन्हें समझाती, वो उसे समझा रही होती है कि मैंने डीएए के साथ एक डील पक्की की है। ये जो डील है इसमें तुम लोगों को सब पैसे वापस कर देने हैं और तुम्हें सिर्फ एक डेढ़ साल ही इस जेल में जाना पड़ेगा। अगर तुमने ये पैसे वापस नहीं किए तो तुम्हें तीस साल जेल हो सकती है। बेट्सी चिढ़ जाती है। वो बोलती है कि हमारे पास पैसे नहीं, हमने ये कुछ भी नहीं किया, फिर भी हम ये कहाँ से लाए? ड्रगिस्ट मर्डरर लोग रास्ते पे घूमते हैं, उनके पीछे कोई नहीं जाता और हमारे पीछे ही सब पड़े हैं। उन्हें बोलती है कि यही तुम्हारा बेस्ट ऑप्शन है, तुम अब ये कंट्री भी लीव नहीं कर सकते और अगर तुम्हें इससे बचना है तो तुम्हें ये डील एक्सेप्ट करनी होगी। फिर केटलमन चिढ़े हुए होते हैं तो वो बोलते हैं कि तुम फायर्ड हो और वो वहाँ से गुस्से से चले जाते हैं और उन्हें रोकने की कोशिश करता है पर वो उसे रोक नहीं पाता। नेक्स्ट सीन में सॉल एक ओल्ड एज होम में होता है। वहाँ वो एक गेम ले रहा होता है। वही उसे वहाँ एक कॉल आ जाता है। वो कॉल कैटलमन्स का होता है और वो उसे अपॉइंटमेंट के लिए पूछते हैं। वो फिर से उसे कैफे में मिलते हैं। उसे बोलते हैं कि अब हमें तुम्हारी सर्विसेज। सॉल बोलता है कि क्यों तुम फिर से मेरे पास आ रहे हो? तो वो बोलते हैं कि HHM और हमारा कुछ सेटिंग नहीं बचा और तुम हमारे लिए डेडिकेटेड एफर्ट्स लेने के लिए रेडी हो, तो इसलिए हम तुम्हारे पास आ गए हैं। सॉल बोलता है कि मैं अब एल्डरली लॉ कर रहा हूँ। सॉल उनकी केस लेने से मना कर देता है। बेट्सी उसे बोलती है हमें डील मिली है और हमने अगर वो पैसे वापस किए तो उस पैसों में सब पैसे वापस आने चाहिए, यानी कि सॉल को उन्होंने जो पैसे दिए होते हैं वो भी सॉल को वापस करने पड़ेंगे।
वो उसे बोलती है कि तुम्हें जो रिटेनर था वो हमने ऑलरेडी पे कर दिया है। सॉल फिर एक मिनट के लिए बाथरूम जाता है। वो फिर किम को कॉल करता है और बोलता है कि तुम्हारा जो क्लाइंट है वो मेरे पास आया है। किम उसे बोलती है कि मैंने उन्हें जो डील ऑफर की है ये बहुत ही बढ़िया डील है। मैंने डीए के साथ ये बैठकर बहुत ही एफर्ट डालकर ये डील क्रिएट की है। तुम कितना भी लड़ो फिर भी तुम्हें इतने इससे अच्छी डील नहीं मिल सकती। तुम्हें उन्हें कन्विंस करना है कि वो HHM में फिर से वापस आ जाए, वरना मैं बहुत ही ट्रबल में हो सकती हूँ। फिर सॉल मान जाता है और उन्हें समझाने की कोशिश करता है, पर वो उसकी कुछ भी मान नहीं रहे होते। फिर सॉल उनका केस लेता है और फिर वो HHM में आता है। हावर्ड उसे उनकी सब फाइल्स दे रहा होता है। उनकी बहुत सारी फाइल्स होती है जो फिर सॉल अकेला ही वहाँ से ले जाता है। उसे पार्किंग लॉन्ग उसे पार्किंग लॉट में किम मिलती है। उसे बोलती है कि तुम तुम इस केस में कितना भी एफर्ट डाल लो पर फिर भी केटलमन्स को इससे अच्छी डील नहीं मिलने वाली। सॉल बोलता है कि हम जूरी में एक चांसेस ले सकते हैं। वो बोलती है इससे वो जेल में जाने के चांसेस और भी बढ़ जाएंगे। किम ने ये केस लॉस्ट किया होता है इसलिए उसका डिमोशन हो जाता है। किम उसे बोलती है कि मैं अब दस साल पीछे चली गई, दस साल में अब पार्टनर फिर से नहीं बन सकती। सॉल को बुरा लगता है। जब वो रात में केस पर स्टडी कर रहा होता है तो उसे कुछ भी लूप होल्स वगैरह नहीं मिलते। वो फिर अपने पैसे चेक करता है जो केटलमन्स ने उसे दिए होते हैं। वो अब बहुत ही थोड़े उसके पास बचे हुए होते हैं। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि पैसों की एक जो गड्डी होती है वो माइक केटलमन्स के यहाँ जाता है और बच्चों के खिलौने में रख कर आ जाता है। फिर केटलमन्स को वो पैसे मिल जाते हैं। उन्हें लगता है कि बच्चों ने ही ये चुराए होंगे और इससे वो खेल रहे होंगे। फिर वो जाकर उस पैसों को ऊपर रख के आते हैं। माइक ये सब देख रहा होता है कि उन्होंने पैसे कहाँ छिपाए होंगे। माइक फिर जाकर सिंक के अंडर देखता है तो उसे वो पैसे वहाँ मिल जाते हैं। माइक ये सब पैसे सॉल के पास लेकर आता है। सॉल से पूछता है कि अब हमारा हिसाब चुकता हो गया, अब मैं तुम्हें कुछ ओ नहीं करता। सॉल एग्री करता है। नहीं वहाँ जाकर माइक को वो पैसे चुराने के लिए बोले होते हैं। नेक्स्ट दिन सॉल फिर केटलमन्स के यहाँ जाता है। उन्हें बोलता है कि हमें डील के बारे में फिर से बात करनी चाहिए। केटलमन बोलते हैं कि हम डील्स नहीं लेने वाले। सॉल बोलता है कि अब नई इम्प्रूवमेंट हुई है इस केस में, तो अब कंसिक्वेंसेस चेंज हो गए हैं, तो अब कंडीशंस चेंज हो गई है, तुम्हें जाकर तुम्हारे जो पैसे हैं वो चेक करने चाहिए। उन्हें वो जब चेक करते हैं तो उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। वो उससे पूछते हैं कि हमारे पैसे किधर हैं। सॉल बोलता है कि डी ए के केबिन तक अब वो पहुंच चुके होंगे। तुम्हारा बेस्ट चांस है कि तुम फिर से HHM चले जाओ, किम से माफ़ी मांगो और फिर डील एक्सेप्ट कर लो। बेट्सी उसे बोलते हैं कि मैं तुम्हें पुलिस में दे दूंगी, तुमने ये जो सब किया है वो मैं बता दूंगी, अगर मुझे डील एक्सेप्ट करनी भी पड़ी तो फिर भी मैं तुम्हें लटका सकती हूँ। सॉल बोलता है कि तुम्हें तुम्हारे बच्चों के सोचना चाहिए, ये जो पैसे चुराए हैं इसमें सिर्फ तुम्हारे हस्बैंड का ही हाथ है। जब ये तुम सब एक्सेप्ट करोगी तो तुम भी इसमें फंस सकती हो, तुम्हारे बच्चों के लिए कोई भी पेरेंट नहीं रहेगा। फिर उसका हस्बैंड उसे समझाता है और बोलता है कि हमारे पास अब और कोई चॉइस नहीं है। वो डील एक्सेप्ट करने के लिए रेडी होते हैं। फिर फिर हमें दिखाया गया है कि सॉल उन्हें किम के पास छोड़ आता है। किम उसे थैंक यू बोलती है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें सॉल अपने ऑफिस को विजिट करता हुआ दिखता है। उस ऑफिस को वो लास्ट टाइम देखने वाला होता है, क्योंकि अब उसके पास पैसे नहीं है, अब वो ये ऑफिस नहीं चला सकता। वो उस ऑफिस में जाता है, डोर क्लोज करता है और ऑफिस में ही बहुत रोने लगता है। उसका जो ड्रीम था वो अब टूट चुका है। उसे कॉल आता है और वो अपनी सेक्रेटरी की आवाज़ में बात करता है, यानी कि उसके लाइफ में कितनी भी मुश्किलें हो पर फिर भी वो डट के सामना उसका करने वाला है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।